नमस्कार स्वागत है आप सभी का खास कार्यक्रम शुब राशी में मैं हूँ आपके साथ आचारे दीपा शर्मा आप देख रहे हैं जी उत्रप्रदेश उत्राखंड आज तारीक 15 जुलाई शुक्रवार जल्दी से बात कर लेते हैं राशी फिल के और सबसे पहले बात करेंगे मेश राशी वालों की मेश राशी वालों के लिए रहेगा आज का दिन रुके हुए काम पूरे होंगे विदेश यात्रा पर जाने के लिए बहुत ही अच्छा दिन चात्रों के लिए दिन भी आज अच्छा रहने वाला है विश्व राशी के लिए प्यापारियों के लिए दिन अच्छा है सोच समझ कर फैसला ले परिवार वालों से आज किसी बात पर बहस हो सकती है अवाइड करना आपके लिए अच्छा होगा मिध्रुन राशी वालों किसी परिजन से आज मुलाकात हो सकती है रुके हुए काम भी आज आपके पूरे होंगे लेकिन इन्वेस्टमेंट अगर कर रहे हैं तो सोच समझ के करना करक राशी वालों के लिए जीवन में कोई भी नया परिवर्तन आज आ सकता है शांती बनाई रखना वाद विवाद से दूर रहना आज आपके लिए अच्छा होगा सिंग राशी वालों के लिए ओफिस में कोई नया प्रोजेक्ट मिल सकता है नया बदलाव भी हो सकता है लेकिन सेहत पर ध्यान देना आज ना भूले करना राशी वालों के लिए बाहर की खान पान से बचे कोई गुड न्यूज आज आपको मिल सकती है ओफिस के काम से आज आपको बाहर जाना पड़ सकता है तुला राशी आज आप शौपिंग पर जा सकते हैं आज पूरे दिन थोड़ा सा आलस तो रहेगा लेकिन पार्टनर को समय देनाज बिलकुल न भूले विश्चिक राशी वालों के लिए व्यापाज संबंदी योजनाए आज गुप्त रखनी है ओफिस में आज आपकी तारीफ हो सकती है लेकिन बदलते मौसम की वजह से अलर्जी हो सकती है स्वास्ते का ध्यान रखें ननुराशी वालों के लिए परिवार में कोई नया कारे हो सकता है आर्थिक पक्ष भी आज आपका मजबूत होगा दोस्तों से मिलने जा सकते हैं मन अच्छा हो जाएगा आज आपका मकराशी वालों के लिए रुके हुए पैसे मिल सकते हैं आज परिवार का सहयोग भी मिलेगा पूरे दिन आज व्यस्त रहने वाले हैं कुमराशी वालों के लिए निवेश से हो सकता है बड़ा मुनाफा गुसे पर कंट्रोल करें सामाजी कारे कर सकते हैं दिन आपका बहतर बना देगा अंतिम राशी मीन राशी आज कोई विशेश परियोजना बन सकती है आज आपको किसी की मदद मिलेगी दिन काफी अच्छा है फायदा जरूर उठा लीजेगा ये था बारा राशीयो का राशीफल कल फिर नए राशीफल के साथ आपके सामने हाजर होंगे तब तक के लिए हसते रहना है हसाते रहना है हमेशा खुश रहना है जैमा तक